ट्यूलिप फ्लावर अमेजिक भैक्स फैक्ट नमर वन दुनिया बर में ट्यूलिप की 3000 से भी अधिक किस्म पाये जाते हैं और इनकी 150 से भी अधिक पजातिया हैं ट्यूलिप नम की उत्पति फार्सी सब्द के डेल बंड से हुई है और इसका और्थ पगड़ी होता है इस फूल का आकार भी पगड़ी के जैसा होता है इसका ये कारण और भी हो सकता है दरसल पुराने जमाने के तुर्की के अस्थानिये लोग अक्सर अपने पगड़ी को ट्यूलिप के तनों से सजाते थे और यहां उनके फैसन का एक हिसा था ठैक नमर थ्री ट्यूलिप फूल की कलियां लगवग पूरी तरह से जुड़ाल होती है और यह इनकी सबसे बड़ी खासियत है ठैक नमर फोर ट्यूलिप दुनिया का सबसे पसंदीदा फूलों में से एक है यह गुलाब के बाद सबसे ज्यादा पसंद किये जाने वाला फूल है ठैक नमर फाइब ट्यूलिप लिली फूल की पर जाती का ही एक हिसा है ठैक नमर शिक्स ट्यूलिप के वल बसंत रीतु में सिर्फ तीन से साथ दिनों के लिए ही खिलते हैं ठैक नमर सेवा निय पे समाने तहीं एक तने पर के वल एक फूल खिलते हैं लेकिन कुछ पर जाती है एसी भी है जिनके एक तने पर चार फूल खिलते हैं ठैक नमर टेन ट्यूलिप तूर्की और अफगानिस्तान का राश्टिय फूल है ठैक नमर अलाव फूल की खेती ज्यादातर पहाड़ी पूरी दुनिये में नीधर लेंड ट्यूलिप का सबसे बड़ा उत्पाजक देश है इसका हर साल लगवक्त 3 बिलियर निरियात किया जाता है फैक्ट नमर 13 ट्यूलिप के फूल किसी जमाने में बहुत मांगे हुआ करते थे जिसे खरीद पाना आम इनसान के बस की बात नहीं थी फैक्ट नमर 14 सन 1600 के दसक में इसकी कीमत अस्मान छुने लगी थी कई बार तो इसकी कीमत इतनी थी कि इसके बदले में एक घर खरीदा जा सकता था फैक्ट नमर 15 सन 1634 से सन 1637 के सैंकाल को ट्यूलिप मानिया नाम दिया गया था क्योंकि इस दोरां ट्यूलिप फूलों की कीमत सबसे ज़्यादा थी कहा जाता है कि इसकी कीमत किसी बेस कीमती हीले से कम नहीं थी